अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो इतनी कोई बेशर्म है ना पिटारा कि चलो खुद कोई काम अगर गंदा वाला नहीं करती है, फालतू का नहीं करती है और किसी को लेक्चर दे तो समझ में भी आए। खुद इतने खर्चे करती है, इतनी फिजूल फिजूल चीज़ें खरीदती है। अच्छा, मैं इस बारे में बात कर रही हूँ कि गोचू ने कुछ स्टेपलर की तरह खरीद के लेकर आया और उसको सुना रही है कि इतनी सारी चीज़ें भरते हो, सीख गए हो तो ऑर्डर करते रहते हो, ये फिजूल का मंगा लिए हो, ये क्या काम का है। मतलब कि उसको जता रही है कि ये फिजूल की शॉपिंग करते रहता है। हालांकि उसने खुद के लिए तो लिया नहीं है, घर के काम की चीज़ है वो। और खुद जो करोड़ों में लाखों में चीज़ें खरीद खरीद के उनको बर्बाद करती है, तब इसको याद नहीं आता है कि मैं कितना फिजूल खर्चा कर रही हूँ। उसने कुछ 100 का 1000 का मंगाया होगा तो इसको लग रहा है कि देखो कितना फिजूल खर्चा करता है ना। तो आओ मैं सारी ऑडियंस को बताऊं, थोड़ी सी ना पिटारा शर्म कर ले, नहीं तो डूब के मर जा तू। दोपहर में सो के उठती है, कैमरा अपने तरफ करती ही नहीं है। सोचती है जब मुंह पे से सूजन उतरेंगी ना तब कैमरा अपने थोबड़े पे करूंगी और ये बोलूंगी कि मैं सुबह जल्दी उठ गई थी। दूर पिटे मुंह पिटारा तेरे, फिर भी तेरे मुंह से नजर आ जाता है कि तू अभी अभी सो के उठी है। तू जब बच्ची के बाल बना रही थी ना तो तेरा थोबड़ा है ना सूजा हुआ था। अच्छा, आयत को बोल रही है कि बाहर बारिश हो रही है तो ट्यूशन कैसे जाओगी, तो बोल रही है कि हमारे पास तो अम्ब्रेला है। तो बोल रही है कितनी तेज है ये लड़की, तो पिटारा तेरे पे गई है ना, तू कितनी तेज है पहले वो तो देख, तू इतनी तेज है, सोच तेरी माँ तो तेरे से ज्यादा तेज है, है ना, तो तू उससे ज्यादा तेज है, तो ये तो और ज्यादा तेज निकलेंगी। शर्म नहीं आई तेरे को बोलते हुए कितनी तेज है? तो चाहती है ना कि ये सब बातें हो, बेशर्म कहीं की। अच्छा, मुस्तफ़ा को इस वीडियो में इसने ट्यूशन भेजी ही नहीं, वो दोनों बेटियों को भेजी और बाइक पे लेके गया। और फिर उसने पूछा मुस्तफ़ा, तो बोली पहले इनको छोड़ के आओ, उसको बाद में लेके जाना। और फिर बाद में गोचू को गाड़ी में दिखा दी और बोल दी कि मुस्तफ़ा को गाड़ी पे ट्यूशन छोड़ के आए। मतलब वो दोनों को बाइक पे छोड़ के आया और मुस्तफ़ा को कार में छोड़ के आया और दिखाया भी नहीं, है ना, पिटारा ने दिखाया भी नहीं कि मुस्तफ़ा ट्यूशन जा रहा है। मतलब कि बच्चों को, लड़कियों को दिखाई, लड़के को दिखाई नहीं, मुंह से आके बोल दी कि वो ट्यूशन चले गया है। पिटारा कितना बेवकूफ़ बनाती है ऑडियंस को। और तू तो सबसे बड़ी झूठी है, तू सोचती है आके मुंह से बोल दूंगी लोग यकीन कर लेंगे, तेरे ऊपर यकीन करेंगे, तू तो एक नंबर की झूठी है। भेजी ही नहीं होंगी और ड्रामे करते रहती है। स्कूल के लिए भी ड्रामे, ट्यूशन के लिए ड्रामे। बच्चे कम ड्रामे करते हैं, ये ज़्यादा करती है। पता नहीं इसको क्यों मौत आती है बच्चों को स्कूल पढ़ाने, ट्यूशन भेजने। कोई क्लास ज्वाइन करेंगे, वो देखो फुटबॉल की क्लास भी उसकी बंद करा दी, अब कारी साहब भी नहीं नज़र आ रहे। अब आज मैंने वीडियो में बोली हूँ ना, कल परसों नज़र आ जाएंगे।
अच्छा, ये आज अपने गार्डन के अंदर है ना, वो दिखा रही थी कि हरी मिर्ची के हमने पौधे लगाए थे, तो ये देखो हरी मिर्ची निकली हुई है। पिटारा तूने लगाई थी? आप लोग याद करो जब ये यहाँ पे रहने आई थी तो एक सब्सक्राइबर आई हुई थी और उसने इसको हरी मिर्ची के 2 पौधे दे के गई थी और इसकी माँ ने बोली कि शुभ नहीं होता, अच्छा नहीं होता, तो बाहर रख दो, तो इन लोगों ने उठा के यहाँ रख दिए थे। अभी इस वीडियो में क्या बोल रही है, हमने पौधे लगाए थे। कितनी मक्कार है, कितनी झूठी है तू भैंसे। वैसे नज्जो को ऐसे कौन से लाखों करोड़ों रुपए मिलने वाले हैं जो इसके घर में रह के नौकरानी पना कर रही है, जबकि अच्छे खासे बड़े बड़े बच्चे हैं और ऐसा भी नहीं है कि इनकी पोटियां धुलानी है और या इसका हस्बैंड साथ में नहीं है या ये अकेली है, जो इसको नौकरों की इतनी ज़्यादा ज़रूरत रहती है कि अपनी भाभी को भी नौकर बना लेती है। वहाँ कौसर को देखो, अकेली छोटा बच्चा लेके पड़े रहती है, ना हस्बैंड पूरा दिन उसके साथ में रहता है, ना उसके पास कोई नौकर है, ना कोई रिश्तेदार है, फिर भी उसी को कोसते हैं, उसी को गालियाँ देते हैं। और इसके पास में पूरा घर, बच्चे वगैरह सब होने के बावजूद नौकर की भी इसको ज़रूरत है। उसके बाद में हस्बैंड भी 24 घंटा इसके साथ, फिर भी यही दुखी है। और ये जो इसकी भाभी आके बैठी है, जब इसको नहीं रुकाना होता है ना तो ये बहाना करती है, नहीं इनके मवेशी है ना तो इन लोग रुक नहीं सकते, इसके लिए ना एक ही दिन में जा रहे हैं। मैंने भाभी को बोली रुको ना, भाभी ने बोली नहीं बच्चे छोटे हैं ना और तेरे भाई को मवेशी देखने होते हैं, फिर घर पे कोई नहीं होता है, तो मैं रुक नहीं सकती, तो मैं जा रही हूँ। और अभी कैसे रुक गई, कहाँ गए बच्चे, कहाँ गए मवेशी, हाँ अब कोई काम नहीं है घर पे। मतलब पिटारा की गुलामी करना इतना ज़रूरी है कि खुद के बच्चों की पढ़ाई, खुद के बच्चों को, मवेशी को, हस्बैंड को, सबको चूल्हे में डाल के यहाँ पे आके बैठ के इसके गंदे कपड़े और इसके टॉयलेट धो रही है। लख दी लानत है तेरे ऊपर झाड़ू वाली चुड़ैल घटिया औरत। मेरे को लगता है ना ये नीयत में बैठी है कि मेरी कोई बेटी है ना पिटारा ले लेंगी अपने मुस्तफ़ा के लिए और मेरी बल्ले बल्ले हो जाएंगी, तो ले भी लेंगी ना अगर वो, तो और ज़्यादा गुलाम बना के रखेंगी। अभी तो तू थोड़े दिन के लिए नौकर लगी है ना, फिर तो पूरी ज़िंदगी के लिए इसके घर में रह के ना टॉयलेट धोना। बेशरम घटिया औरत। और वो लेंगी, लगता है इसका बेटा इतना बिगड़ा हुआ है, इसके सर पे ऐसे पैसे का भूत सवार है, वो लड़का इतना जो चड़ेला बन गया है, वो इसकी बेटियों से शादी करेगा, कर भी लिया ना तो पहली फुर्सत में छोड़ के दूसरी तीसरी चौथी करेगा। है किसका बेटा? पिटारा का बेटा, एक पे थोड़ी रुकने वाला है वो। अच्छा नज्जो की ना ये वाली हरकत देखो, इसको देखो, ये क्या हरकत थी मेरे समझ नहीं आया। मीठी रोटी इसने बगल में से निकाली, इसको थोड़ा सी टुकड़ा दी, थोड़ा सी सज्जू को दी और देखो वापस से बगल में छुपा ली। ये क्या था, क्यों था? मतलब कि पिटारा खाने नहीं दे रही है या ऐसा क्या था, ये मेरे को बिल्कुल नहीं समझ आया, बल्कि मुझे हंसी आ रही थी। ये कौन सा निच्चड़पना था कि रोटी वो बगल में ले लेके घूम रही है, क्या पिटारा खाने नहीं दे रही है?
और पिटारा को और गोंचू को देखो, छी यार, बगल में रोटी वो छुपा रही है और ये लोग खा रहे हैं। पता नहीं कैसी थैली है क्या है जिसमें वो रोटी और लेके क्यों घूम रही है भाई। मतलब बहुत ज्यादा ये गिरी हुई है, निच्चड़ हरकत है, बहुत गंदे लोग हैं सच में यार। अच्छा, पिटारा पंचायत करने के लिए फ्रिज खोली थी ना, तो ये दिखाई इसने कि ये आटा हो गया, मतलब आटा फ्रिज में रखा हुआ है, आप लोग देखो गुना हुआ आटा है, ढका हुआ भी नहीं है और फ्रिज में ऐसे ही रखा हुआ है। और मुझे लगता है कि ज़रूर इसकी भाभी ने या तो इसकी भाभी की बेटी ने रखी होंगी। और आप लोगों को पता होगा कि गुना हुआ आटा अगर खुला ऐसे रखो ना तो ऊपर एकदम सूख जाता है, जाड़ी परत चल जाती है, चढ़ जाती है और आटा ख़राब हो जाता है। लेकिन इसने देखने के बाद रिटर्न वापस डाल दी। मतलब कि इसको खुद को ना अपने घर की या कोई चीज़ की कोई फिक्र नहीं है, कोई चीज़ का ख्याल नहीं है। और उन लोग का तो जाहिर सी बात है, उन लोग का खुद का घर थोड़ी है जो उन लोग इतना ज़्यादा अच्छे से घर देखेंगे। जितनी रोटी बनाना था बनाए, बाकी का आटा खुला अंदर फेंक दिए। और ऐसा भी नहीं है कि इसने देखी नहीं, देख के रिटर्न भर दी। कितनी ये बेशरम है। और इसको एक चीज़ की कितना भूत है, कोई भी आएगा ना उनको गाड़ी चला के दिखाएंगी कि हटाओ मैं गाड़ी चला के दिखाती हूँ, मैं गाड़ी चला के दिखाती हूँ। अरे भाई देख लिए, देख लिए कि दिखावे के लिए तू गाड़ी चलाती है, काम के लिए कभी नहीं चलाती है। जब तेरा बेटा हॉस्पिटल में एडमिट था, तूने बोली इसका ऑपरेशन हो रहा है, वो टाइम पे तेरे को गाड़ी चलाने के लिए मौत आ रही थी, वो टाइम पे तूने गाड़ी चला के हॉस्पिटल नहीं गई, तू गोचू का इंतजार करते बैठी थी कि गोचू आएगा ना तो मैं जाऊंगी। और अभी तेरे को शौक आया हुआ है कि जो आएगा ना उसको गाड़ी चला के दिखाना है। लख दी लानत तेरे ऊपर। और इतनी कोई काम चोर है, जब गाड़ी लेके निकल रही है तो गोचू बोला जाओ तुम लोग घूम के आओ, इनको घुमा के लाओ, आते आते बच्चे भी लेके आ जाना। तो बोल रही है नहीं हम गाड़ी में बैठेंगे, तुम मसाला लेने जाओगे ना। बोल रही है तुम हमारे से जान मत छुड़ाओ, बैठो गाड़ी में। मतलब कि ये उतर के मसाला तलक के खुद नहीं खरीदना चाहती है। सोचो कितनी काम चोर है। आखिरकार उसको साथ में ही लेके गई, आखिरकार इसने उसकी जान नहीं छोड़ी। और वो बोल रहा है कि मैं बाइक पे जाके मसाला लेके आऊंगा, नहीं जान मत छोड़ो, आओ बैठो। फिर बोलती है हस्बैंड सपोर्ट नहीं करता, हस्बैंड अच्छा नहीं है, हस्बैंड बच्चों को नहीं देखता। अरे मसाला लेने के लिए तुझे गाड़ी में तक के उतरने की मौत आ रही है, तू उसको साथ में लेके गई है और तू बोलती है हस्बैंड अच्छा नहीं है। लानत है तेरे ऊपर। बाकी पिटारा ने अपने प्लॉट के ऊपर जाके दिखाई कि यहाँ पे देखो सामने घर बन रहा था, इसके लिए यहाँ पे छोटा सी घर बनाए थे सामान वामान रखने के लिए। अब वो घर बन चुका है तो ये तोड़ दिए गए हैं। और इसने ये बताई कि देखो यहाँ पे एक बना है, अब यहाँ से हमारा बनेगा। आप लोगों को याद होगा कि जब पिटारा ने प्लॉट बताई थी तो कितना बड़ा प्लॉट बताई थी। अब उसके आधे में ना दो बिल्डिंग के जैसा, मतलब छोटे छोटे इसने अच्छे खासे बंगले बनाई है। और थोड़ा सी कैमरा वहाँ पे की थी, पिक्चर थंबनेल पे आप लोग देखना, थोड़ा सी कैमरा भी वहाँ पे की थी। तो वो किसी और का नहीं, वो पिटारा का है। पिटारा ने जो ड्रीम हाउस ड्रीम हाउस बोल के लोगों को बेवकूफ़ बनाई ना, तो वो ड्रीम हाउस नहीं बना रही है, वो वहाँ पे 4-5 बंगले बना रही है और सबको रेंट पे डाल के खुद रेंट खाएंगी। कोई ड्रीम हाउस नहीं बन रहा है, ये सब इसने झूठ बोली है। और जो दो घर वहाँ पे इसने दिखाई है ना बंगला टाइप, वो बन रहा था ना कि सामने का हिस्सा बन रहा था। और ये दोनों पिटारा का है। जब पिटारा ने प्लॉट दिखाई है ना, तो जाके वाला वीडियो देखना कि पूरा जितनी जगह थी ना, पिटारा ने बताई थी कि ये पूरी जगह मेरी है। और इस वीडियो में पिटारा इतनी सी जगह दिखा रही है कि इतनी में मेरा ड्रीम हाउस बनेगा। पिटारा बेवकूफ़ बना रही है लोगों को। और जो ये सामने वाला बता रही है, पहले तो ये पीछे वाला बता रही थी कि वहाँ पे कुछ बन रहा है, अब सामने वाला बता रही है। असल में बन रहा क्या है वो देखो ना, सामने वाला देखो जो ये कैमरे में दिखा रही है वो कितना जूना है, और जो इसका कैमरे में थोड़ा सी आया है वो नया बना है। तो ये भी पिटारा का है, पिटारा के प्लॉट पे बना हुआ घर है ये। कितना ये झूठ बताती है कैमरे में, और लोग है कि इसके ऊपर यकीन करके चुप करके बैठ जाते हैं। ये अपनी भाभी को ना प्लॉट दिखाने नहीं लेके आई थी, ये अपनी भाभी को वो घर दिखाने लेके आई थी जो बंगला टाइप इसने बनाई है। और आगे साइड का बन भी गया है, रेंट पे भी चला गया है, और अब पीछे साइड के उसके ऊपर काम चालू है, मतलब कलर वलर का वो बन जाएगा, फिर वो भी रेंट पे चला जाएगा। और मैंने आप लोगों को बताई थी ना थोड़े दिन पहले कि पिटारा बता नहीं रही है कि उसके प्लॉट पे काम चालू है, उसका घर बन चुका है, देख लो मतलब कि। और मैं ये क्लिप भी डाल दूंगी, आप लोग देख लेना। बहुत बेवकूफ़ बनाती है यार। बाकी हंसी तो मेरे को तब आई जब इसने बोली कि अन्नू मेरे साथ में यहाँ पे कुकिंग सीखेंगी। जो जो मेरे पास में आके रहता गया है ना वो कुकिंग सीख गया है। मेरे को इतनी हंसी आई, जो खुद अभी तलक के नहीं सीखी है, 36 और 32 मिर्चों वाली इस पैगड़ी के अलावा और वो कस्टर्ड के अलावा जिसको कुछ नहीं आता है वो दूसरों को सिखाएंगी, बताओ भाई। और ये जो है ना तेरी भाभी के बच्चे, चाहे फिर वो अन्नू हो, चाहे फिर वो फातिमा हो, चाहे फिर वो फौजिया हो, सबको खाना बनाना आता है, परफेक्ट काम आता है, क्योंकि उनकी माँ घर में तो रहती नहीं है, काम उनके मत्थे डाल के वो अय्याशियाँ करते फिरती है। तो उसके बच्चों को ना तेरे से 10 गुना ज्यादा आता है। तू आई बड़ी किसी को सिखाने वाली, बेशरम घटिया औरत। हाँ, बड़ी बड़ी बातें करती है कि तू सिखा रही है, लानती कहीं की। तू खुद तो सीखी नहीं है, तेरी माँ ने सिखाई क्या तेरे को जो तू किसी को सिखाएंगी।
वैसे इस वीडियो में ये हलीमा को बोल रही है तुम बात क्यों नहीं करती हो, बात किया करो, सब बोलेंगे ये बात नहीं करती है। अच्छा, रमज़ान की तरह ट्रेन करना चाहती है उसको, हाँ अनीता की तरह ट्रेन करना चाहती है ताकि वो भी पूरा पूरा ड्रामे में तेरे हिस्सा ले। वैसे पिटारा तेरे को तरस नहीं आता है वो बच्ची के ऊपर? उसकी पढ़ने लिखने की उम्र है, तो तेरे को कभी नहीं लगा कि लाओ इसको भी स्कूल में डाल दूं और घर में अरबी पढ़ा दूं इसको? नहीं ना, जो खुद के बच्चों को नहीं पढ़ाती है वो दूसरों को क्या पढ़ाएंगे। और पता नहीं वहाँ पे आसपास में लोग कैसे है, देख रहे हैं कि चाइल्ड लेबर रखी हुई है इसने, और फिर भी कोई कुछ नहीं बोलता है, कोई कोई एक्शन नहीं लेता है, कोई कुछ मतलब कंप्लेंट वगैरह नहीं करता है। ऐसे क्यों करते हो यार? जो भी अगर इसके आसपास में है, जानता है इसका घर ना, तो इसके खिलाफ कंप्लेंट करो। सोचो कि अगर उसके माँ बाप है जो हलीमा के, अगर उन लोग इतना अफोर्ड कर सकते तो क्या अपनी बेटी को नौकर बना के किसी के घर पे छोड़ते? अगर उनके पास इतना होता तो वो लोग हलीमा को जरूर पढ़ाते, लेकिन उनके पास इतना है नहीं, इसीलिए लोग दूसरे के घर में काम पे लगाए है ना। तो वहाँ पे इसका बनता था ना कि पूरा दिन तो तू नौकर की तरह काम करवाती है, कम से कम 2-3 घंटे के लिए स्कूल ही भेज दे उसको। लेकिन ये औरत से अच्छे की उम्मीद करना बेवकूफ़ी है ना। अच्छा, ये वाली पिक्चर देखो और मुस्तफ़ा को देखो, और हमेशा ही ऐसे ही नजर आता है। और ये बीच में बता रही थी जब इसने मिलाद रखी थी या कुछ रखी थी, ख़त्म रखी थी, तो ये बोल रही थी कि मुस्तफ़ा ने पारा पढ़ा, मीन्स के मुस्तफ़ा कुरान शरीफ पढ़ रहा है, मतलब कि ये शॉर्ट पहन के कुरान शरीफ पढ़ रहा है। और कारी साहब भी कुछ नहीं बोल रहे हैं और सिखाते भी नहीं है कि ये जायज़ नहीं है इस तरह के कपड़े पहन के बैठना कुरान शरीफ पढ़ने के लिए। और सबसे पहली बात तो इस तरह से टांग लटका के बैठ के पढ़ना ही नहीं चाहिए। दूसरी बात, वो शॉर्ट में पढ़ रहा है जो कि वजू ही नहीं होता है। जब वजू ही नहीं होता है तो कुरान शरीफ को या कायदे को छू कैसे सकते हैं? मीन्स के सिर्फ और सिर्फ एक ड्रामा करने के लिए, एक एक्टिंग करने के लिए किसी आदमी को बुला देती है, बिठा देती है, वो टोपी पहन के बैठ जाता है और ये बता देती है बच्चे कुरान शरीफ पढ़ रहे। थोड़ी सी ना शर्म करो, जो लोग इसको चाटते हैं ना तो इस चीज में इसको ना थोड़ा सी ना गैरत दिलाओ कि बच्चों को क्या पिना के बिठाना चाहिए और कैसे बिठाना चाहिए। शर्म करो, शर्म तुम लोग। लड़की जात को कारी साहब के साथ में चिपका के बिठाती है और लड़के को दूर शॉर्ट में बिठाती है। वाह, क्या इन लोगों के घर में तमाशे चलते हैं। कुछ हादसा हो जाएगा, कुछ हो जाएगा बड़ा, तो वो वहाँ पे कोई रहता नहीं है। मुस्तफ़ा है तो वो अपना उसमें देखते रहता है अरबी में, तो कौन ध्यान रखेगा। और कारी साहब तो मुंह से ही मेरे को चोर नजर आ रहा है, वो पता नहीं कौन है, कहाँ से उठा के लाई है, जो इसको इतनी भी तरबियत नहीं दे सकता, बच्चों को इतना भी नहीं सिखा सकता कि शॉर्ट पहन के नहीं पढ़ा जाता है, टांग लटका के नहीं पढ़ा जाता है। अच्छा, बाकी ये वाले सीन के साथ भी इसने जो दूसरा सीन बताई उसके अंदर इसने ये बताई कि घोंचू नहीं है, घोंचू दूसरे घर गया हुआ है, उसकी बीवी ने कुछ स्पेशल बनाई है तो आज वो वहाँ पे खाना खाएगा। और सोचो कि रात के खाने के टाइम पे कारी साहब आया हुआ है, रात के खाने के टाइम पे वो बच्चों को पढ़ाने आया हुआ है और घोंचू भी घर में नहीं है। मीन्स के जब कोई आदमी घर में नहीं रहता है तो इसके घर में गैर महराम आते हैं। मेरे को तो लगता है ये कारी साहब ईरी साहब नहीं है, ये इसका ही कोई ना कोई चक्कर है जो कि कभी कभार सामने आता है कारी साहब के भेस में। कारी साहब होता तो रोज आता, बच्चे को तमीज़ डालता, गोंचू के रहते आता, उसके सामने आता, लेकिन नहीं, वो उसके पीठ पीछे आ रहा है। वाह क्या पिटारा के गेम है, क्या पिटारा की प्लानिंगें चल रही है। अच्छा ये पिक्चर देखो, ये जो स्क्रीनशॉट लगा है ना, ये एजाज ने किया था, लीक किया था। और इसके वॉलपेपर पे देख लो आयत की पिक्चर लगी हुई है, ठीक है। और ये जानबूझ के वो पिक्चरें दिखा रही है, अपनी आईडी दिखा रही है। इसकी आईडी के अंदर एजाज ने इसको लव you बोला हुआ था और आयत को लव you miss you. और ये बोल क्या रही है, अम्मा को वीडियो बना बना के भेजती थी, जबकि वीडियो सिर्फ और सिर्फ आयत की थी। और इसको अच्छे से पता था कि वो आईडी के अंदर है ना सिर्फ और सिर्फ एजाज था, इसके लिए ये खुद की और आयत की बनाती थी। और अभी क्या बोल रही है कि अम्मा को भेजने के लिए बनाती थी। क्यों भाई, अम्मा को सिर्फ एक ही बच्ची से प्यार था, दूसरे बच्चों से प्यार नहीं था, दूसरों को नहीं बना के भेजती थी। इतनी कोई ये झूठी और इतनी कोई ये मक्कार औरत है, ये सिर्फ और सिर्फ एजाज के लिए बनाती थी। और दूसरी बात इसने क्या बोली कि 5 साल पुरानी वीडियो से, मीन्स के आयत कुछ महीनों की थी, अभी छठा साल आयत का चल रहा है और ये आयत को अभी भी 3 साल की बताने की कोशिश करती है। वीडियो अगर 5 साल पुरानी है तो आयत कितने साल की हुई फिर? और बोल रही है मैं पासवर्ड भूल गई हूँ, मैं चलाती नहीं हूँ। अरे पिटारा कितनी गंदी औरत है। और अभी क्या की है पता है इसने, इसने जाके जब लोगों ने देखे वहाँ जाके और कमेंट वगैरह देखे ना एजाज के, वो स्क्रीनशॉट मेरे पास भी है, मेरी भी एक बहन ने मुझे भेजी इसके कमेंट एजाज के। तो इसने क्या की ना, जाके उसके कमेंट delete कर दी। इतने सालों से नहीं delete की, हालांकि इससे पहले भी उसके कमेंट लीक हो चुके हैं, लेकिन ये औरत ने delete नहीं की थी, अब जाके इसने delete की है। और वो भी एक आध के ऊपर की है, एक आध के ऊपर अभी भी पड़े ही होंगे, यहाँ पे तो चलता ही नहीं है ये ऐप, तो मैं तो नहीं देख सकती है, लेकिन अब आप लोग जाके ज़रूर देखना। और एक बात सोचो कि लोग बोलते हैं कि सलमा के वीडियो के ऊपर उसने जाके कुछ बोला था, सलमा ने delete क्यों नहीं की थी। तो भाई पहले अपनी मालकिन से पूछो ना, पिटारा को लव you बोल रहा था वो और उसने वो कमेंट रखी हुई थी, तो अपनी मालकिन से पहले पूछो कि उसने क्यों रखी हुई थी, उसने क्यों नहीं delete की। सलमा की गलती तो तुम लोग बहुत जल्दी पकड़ लेते हो, पिटारा से भी तो पूछो कि अपने यार के कमेंट क्यों रख के बैठी थी। और अभी शायद delete की है शायद, हाँ मुझे कोई बोल रहा था कि इसके कमेंट अब नहीं है, मैंने स्क्रीनशॉट ली तब थे और अब इसने delete कर दिए शायद, तो पता नहीं है, है कि नहीं है, लेकिन देख लो कि अब जाके उसने delete की है।
जब लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिए। मतलब ये खुद जता रही है, ये खुद बताती है कि ये बेटी किसकी है और क्या इसने कांड की थी और कौन इसका यार है, घटिया औरत। और टिकटॉक के अकाउंट में अच्छा खासा ये फैंसी फैंसी कपड़े, फैंसी फैंसी मेकअप और इसके बच्चे के बर्थडे के वीडियो, मतलब कि इतना सब कुछ है। मतलब जो हालात इसके अभी है ना, सेम हालात पहले भी थे, लेकिन ये झूठ बोलती है कि ये गुर्बत में थी, ये गरीबी में थी। जब इसका और खुद ही मुंह से बता रही है जब मेरा चैनल नहीं था, मोनेटाइज नहीं हुआ था, तब की वीडियो है। और क्या बताती है कि हम उधार लेके खाते थे। लख दी लानत है पिटारा तेरे ऊपर। अम्मा को वीडियो भेजती, छी छी चोरी कहीं की। अम्मा को खाली एक ही की वीडियो भेजती थी, बाकी दो हराम के थे क्या तेरे? बल्कि जो हराम की थी ना उसकी वीडियो तू भेजती थी, घटिया औरत। अच्छा, सब जने पूछे जा रहे हैं पिटारा ने वीडियो क्यों नहीं डाली, वीडियो क्यों नहीं डाली, तो पता चल ही जाएगा वीडियो क्यों नहीं डाली। इसका वीडियो आएगा, ड्रामा करेंगी, रोना धोना, सर दुख रहा है, ये दुख रहा है, वो दुख रहा है। हालांकि ये सब दुखे ना उसका, तो वो तो सिंपैथी ले ना के गायब हो जाए। तो कुछ ना कुछ पीछे खिचड़ी जरूर पक रही है और एजाज को लेके ही पक रही है। अब क्या पक रही है, या घर को लेके पक रही है या कौसर को लेके, वो तो पिटारा का वीडियो आने पे पता चल जाएगा। कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है। खैर पता तो चल ही जाएगा। तो चलो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।